आज का हमारा टॉपिक है Pythagoras थ्योरम, यानी कि इस वीडियो में मैं आप लोगों को Pythagoras थ्योरम का प्रूफ समझाने वाली हूँ, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, इसीलिए आपको इसे समझना बहुत ज़रूरी है। तो देखो आपके एग्जाम में किस तरीके से आ सकता है, मैं आपको बताती हूँ। आपके एग्जाम में ना यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये स्टेटमेंट दिया रहेगा, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर आगे जो मैं लिखने वाली हूँ ये सारी चीज़ें आपको खुद से लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो कैसे करना है, क्या करना है, चलिए समझते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले ये स्टेटमेंट हम लोग रीड करते हैं। क्या दिया इसमें कि in a right angle triangle, यानी कि राइट एंगल ट्रायंगल में, जैसे यहाँ पर मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर लेती हूँ, इसका नाम ले लेते हैं ए बी सी, ठीक है, ये है 90 डिग्री का एंगल, राइट। तो in a right angle triangle the square of the hypotenuse, यानी हाइपोटेनियस का स्क्वायर, ठीक है, ये किसके इक्वल होता है, देखो is equal to the sum of the squares of remaining two sides, यानी जो बचे हुए दो साइड्स हैं उनके स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। तो देखिए हमने ये ए सी तो ले लिया है, अभी बचे हुए दो साइड्स कौन कौन से हैं, ए बी इसका स्क्वायर प्लस बी सी और इसका स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे चलिए आपको बताती हूँ, एकदम ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले तो गिवन लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो यहाँ पे एंगल भी कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का होगा, ये ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया गया है। तो क्या लिखेंगे हम, यहाँ पर लिखेंगे in triangle A B C, triangle A B C में angle A B C is equal to 90 degree, ठीक है। अब देखो हमें प्रूफ क्या करना है, टू प्रूफ, क्या प्रूफ करना है हमको, ये प्रूफ करना है ना। तो यहाँ पर लिखते हैं A C square which is equal to A B square plus B C का स्क्वायर, ठीक है। अब ये कैसे प्रूफ किया जाए, राइट, कैसे लाया जाए इसको, तो देखो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे कंस्ट्रक्शन करना पड़ेगा, ओके। जब भी कंस्ट्रक्शन करते हैं ना तो इस प्रकार से आपको लिख करके दिखाना चाहिए कंस्ट्रक्शन। क्या कंस्ट्रक्शन करेंगे, तो यहाँ से ना हम एक वर्टेक्स बी से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे इस हाइपोटेनियस के ऊपर, इस प्रकार से। ये देखिए हमने ये परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दी, यहाँ पे लिख दिया डी, ठीक है। तो ये हमने कंस्ट्रक्शन किया ना, तो यहाँ पर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, ड्रॉ परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर, ठीक है, perpendicular seg B D on side A C, ठीक है। ए सी के ऊपर हमने ये परपेंडिकुलर ड्रॉ किया ना, तो वही मैंने लिखा है, जो हमने कंस्ट्रक्शन किया उसको हमने यहाँ पर कंस्ट्रक्शन में लिख दिया, ठीक है। अब चलिए हम प्रूफ करते हैं, तो यहाँ पर लिखते हैं प्रूफ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ये जो ट्रायंगल है आपका, यहाँ पर लिखते हैं in triangle A B C, triangle A B C में ये जो आपका सेक बी डी है, ठीक है, seg B D is perpendicular on seg A C, ठीक है।
देखो बी डी जो है, बी डी ये परपेंडिकुलर है ए सी के ऊपर, मानते हो कि नहीं इस बात को, क्योंकि अभी अभी हमने ड्रॉ किया ना, तो वो मैंने लिख दिया। अब देखो मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई थी, similarity of right angle triangle, ठीक है। तो similarity of right angle triangle में होता क्या है, देखो जैसे यहाँ पर मैंने ये परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दिया, तो यहाँ पर मुझे कितने ट्रायंगल्स मिल रहे हैं, एक दो, दो हो गए और एक बड़ा वाला, तीन ट्रायंगल्स मिल रहे हैं। तो ये तीनों ट्रायंगल्स क्या होंगे, सिमिलर होंगे by similarity of right angle triangle. ये प्रॉपर्टी मैंने आपको बताई थी, ओके। कब बताई थी आपको बताती हूँ, जब मैं प्रैक्टिस है 2.1 करवा रही थी तो वहाँ पे मैंने आपको बेसिक में वो समझाया था, ओके। और अगर आप भूल गए हैं तो आप अपनी टेक्स्ट बुक खोल करके देख लीजिए, अभी आपको दिख जाएगा, ओके। समझ में आया आपको? तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, ट्रायंगल, ये तीनों ट्रायंगल्स आपस में क्या होंगे, सिमिलर होंगे, ओके। तो कैसे लिखना है ध्यान से समझो। देखो यहाँ पर लिखेंगे हम triangle A D B, okay, triangle A D B ये सिमिलर होगा ट्रायंगल, देखो नाम कैसे लिखना है, ए डी बी लिखा ना, अब यहाँ से रिवर्स जाना बी डी सी, इस प्रकार से ट्रायंगल बी डी सी, और ये सिमिलर होगा बड़े वाले ट्रायंगल के, तो इसका तो नाम लिखना बहुत आसान है ए बी सी, ठीक है। तो नाम कैसे लेना है, देखो ट्रायंगल ए डी बी, उसके बाद बी डी सी और फिर ये ए बी सी, ठीक है। ये तीनों आपस में क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे, ठीक है। इसका रीज़न आप क्या लिखोगे, देखो इसको मिटा दूँ उसके बाद मैं आपको रीज़न लिख करके बताती हूँ। यहाँ पे हम लिखेंगे कि by similarity of right angle triangle, ठीक है। इतना बात आपको समझ में आया। अब देखो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दो ट्रायंगल्स को लेंगे, एक तो इसको ले लेते हैं, दूसरा इसको ले लेते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे ट्रायंगल ए डी बी, ये सिमिलर है ट्रायंगल ए बी सी के, ठीक है। देखो एक बार हम क्या करेंगे ना, ये दोनों को लेंगे और एक बार ये दोनों को लेंगे, ठीक है। अब देखो अगर दो ट्रायंगल्स सिमिलर होते हैं तो फिर उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होता है, इक्वल होता है। ये आपने ऑलरेडी फर्स्ट चैप्टर में सीखा है सिमिलैरिटी में, राइट। तो यहाँ पर होगा क्या, इसके जो करस्पॉन्डिंग साइड्स होंगे उनका रेशियो इक्वल होगा। तो क्या लिख सकते हैं हम, यहाँ पे लिख सकते हैं ना ए डी अपॉन, देखो A D upon A B, ठीक है, और ये किसके इक्वल होगा, D B upon B C के। तो यहाँ पे लिखते हैं D B upon B C, और ये किसके इक्वल होगा, तो A B upon A C के, राइट, क्योंकि ये सभी क्या है करस्पॉन्डिंग साइड्स, तो यहाँ पे लिख देते हैं करस्पॉन्डिंग साइड्स। समझ में आया आपको, समझते रहिए बस, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो इधर क्या है A D upon A B, इधर क्या है A B upon A C. तो एक काम करते हैं, ये तीनों भी इक्वल है ना, तो इसको हटा देते हैं, इसकी ज़रूरत हमको नहीं है, बस ये दोनों को लिखते हैं।
ऐसा हम लोग कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तीनों भी क्या है, बराबर है। तो यहाँ पे लिखा है A D upon A B which is equal to A B upon A C. अब एक काम करते हैं, ए बी को उधर ले लेते हैं तो फिर क्या हो जाएगा, ए सी को इधर ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, A D into A C which is equal to A B का स्क्वायर, ठीक है। अब इसको आप लिख दीजिए इक्वेशन नंबर वन। समझ में आया, इतनी बात समझ में आ गई। अब हम क्या करेंगे, अभी हमने ये दोनों ट्रायंगल्स लिए थे ना, अभी ये दोनों ट्रायंगल्स लेते हैं, ओके। तो यहाँ पर लिखेंगे सिमिलरली, ओके, इसी के जैसा same to same, similarly triangle ये लेते हैं, B D C is similar to triangle A B C, ठीक है। अब देखो ये दोनों ट्रायंगल्स क्या है, आपस में सिमिलर है, तो फिर इनके करस्पॉन्डिंग साइड्स का जो रेशियो है वो क्या होगा, इक्वल होगा इसी के जैसा। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, देखो यहाँ पर लिखेंगे कि there for B D, देखो B D upon A B, फिर D C upon B C, फिर ये किसके इक्वल होगा, तो B C upon A C के इक्वल हो जाएगा, राइट। इसका रीजन आप क्या लिखोगे, करस्पॉन्डिंग साइड्स, तो यहाँ पे लिख देते हैं ना करस्पॉन्डिंग साइड्स, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब देखो इसके आगे हम क्या करेंगे, देखो आपको बताते जाती हूँ। यहाँ पर देखो क्या है, B D upon A B, D C upon B C, B C upon A C. तो यहाँ पर बी सी, इधर भी बी सी है ना, तो B C into B C, B C का स्क्वायर हो सकता है, तो इसको हटा देते हैं, बस इसको लिखते हैं, ये दोनों को लिखते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, D C upon B C which is equal to B C upon देखो ए सी। अब एक काम करते हैं, इसको इधर ले लेते हैं, उसको उधर, तो क्या हो जाएगा, देखो D C into A C which is equal to B C into B C करोगे तो बी सी का स्क्वायर हो जाएगा। इसको लिख देंगे इक्वेशन नंबर टू। अब हम एक काम करते हैं, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू दोनों को प्लस कर देते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एडिंग वन एंड टू। तो अब क्या हो जाएगा, देखो लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में प्लस करेंगे, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में प्लस करेंगे। तो इधर देखना लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, A D into A C, तो यहाँ पे लिखते हैं ना A D into A C, देखो A D into A C, ठीक है, इसमें हम प्लस करेंगे। यहाँ पर देखो क्या है, D C into A C, ठीक है, डी सी इंटू ए सी को विच इज इक्वल टू, अब देखो यहाँ पर राइट हैंड साइड में क्या है, ये लेफ्ट हैंड साइड था, A B square plus B C square, A B square plus B C का स्क्वायर, देखो ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, इतना हमने कर दिया। अब इसके आगे हमें क्या करना चाहिए, हमें चाहिए क्या, अब देखो हमें प्रूफ क्या करना है, A C square which is equal to A B square plus B C square. तो A B square plus B C square कैसे आएगा, सोचिए, दिमाग लगाना पड़ेगा। तो ये देखो यहाँ पर A B square plus B C square आ चुका है, आ गया है, बस अभी हमें ए सी स्क्वायर लाना है। तो ये कैसे आएगा बताती हूँ ना, रुकिए ज़रा। ये देखो ए सी इधर भी है इधर भी है, तो ए सी को हम लोग कॉमन ले लें। चलिए ए सी को मैंने ले लिया है कॉमन, ठीक है। अभी ब्रैकेट के अंदर आएगा क्या, तो A D plus D C है ना, यही आएगा।
समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात को? ए सी को बाहर ले लिया, यहाँ से भी बाहर निकाल लिया, तो इधर ए डी बचा हुआ है, इधर डी सी बचा हुआ है, which is equal to A B square plus B C का स्क्वायर। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब कैसे किया जाए, तो यहाँ पर देखो क्या है, A D plus D C, सुनिए बड़े ध्यान से, यहाँ पर क्या है A D plus D C, तो A D plus D C, देखो यहाँ पे है क्या, ए से डी और डी से सी, यानी अगर मुझे कोई ए सी पूछे तो मैं क्या बोल सकती हूँ, A D plus D C बोल सकती हूँ कि नहीं? हाँ जी हाँ बोल सकती हूँ। तो यहाँ पर क्या है, A D plus D C, तो इसके प्लेस पर क्या हम ए सी लिख सकते हैं? जी हाँ लिख सकते हैं। तो चलिए हम लिख देते हैं, क्या लिखेंगे यहाँ पर, इसके प्लेस पर ए सी तो पहले से है और इसके प्लेस पर A C which is equal to A B square plus B C का स्क्वायर, राइट। अब देखो ए सी इंटू ए सी क्या हो जाएगा, ए सी का स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पर लिखेंगे therefore A C square which is equal to A B square plus B C square. तो ये देखो जो भी हमको प्रूफ करना था वो हमने प्रूफ कर दिया, देख सकते हो आप, राइट। तो ये है आपका Pythagoras theorem. तो अगर आपके एग्जाम में ये आता है तो आप लोग कर सकते हो ना। तो I hope कि आपको ये Pythagoras theorem समझ में आया होगा। देख लीजिए ऐसे ही करना है, एग्जाम में बस इतना ही लिख करके आता है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये स्टेटमेंट दिया रहेगा, बाकी ये जो मैंने आपको लिख करके दिया ना ये आपको खुद से ही लिखना पड़ेगा, समझ में आया। और देखो यहाँ पे एक और चीज़ लिखना था, ए से डी और डी से सी, है ना। जब हमने ये ड्रॉ किया ए सी के ऊपर तो ए से डी और डी से सी हुआ ना, तो वो भी आप, अ, एक एक्स्ट्रा लिख लीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ये करना होता है, ओके। एक बार में नहीं समझा तो दो बार कीजिए, दो बार में नहीं समझा तो तीन बार कीजिए, समझ में आएगा, ठीक है। और बहुत ज़्यादा ये डिफिकल्ट नहीं है, अगर आप कोशिश करोगे तो आपको आएगा, ठीक है। इसको मैं मिटा देती हूँ, ओके।